नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे इस यूटूब चनल में दोस्तों आज हम बात करेंगे कोल इंडिया के तरफ से आई एक बड़ी नियूज के बारे में अभी कोल इंडिया के सेक्रेटरी ने बताया कि कोल इंडिया ने पिछले साल जो है 6.6 billion ton coal का रिजर्व अपने रिजर्व में सामिल किया है फ्रेंड्स यह जो रिजर्व है वो exploration के माध्यम से मिला है exploration में शर्वे जैसा कि आप नियूज में देख सकते हैं Economics Times की यह report है Economics coal reserve need to be identified faster coal India security to coal India exploration आम coal India के secretary ने बताया कि coal India ने exploration के माध्यम से अभी 6.6 billion ton coal का जो रिजर्व है वो अपने रिजर्व में सामिल किया है Friends आपको बता दें कि भारत में जो कोईले का रिजर्व है लगभग 320 billion ton coal का रिजर्व भारत में सामिल है जिसमें भारत में जो कोईले का रिजर्ब है जिसमें सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा फ्रेंट 36 गड़ में जारखर्ण में उड़ीशा मध्यप्रदेश महाराष्ट्रा यहां पर जो है कोईले का रिजर्ब सबसे ज़्यादा है और भारत में जो कोईला पाय जाता है वो bituminous quality का coal होता है इन्होंने exploration मतलब survey के माध्यम से बताया कि 145 गीगावर्ट की बिजली अगले जो 10 साल है उसमें बनाई जा सकती है इतना कोईला हमें मिल चुका है 6.6 billion ton का जो कोईले का reserve है वो इनको मिला जिसमें जो है इन्होंने अपने माध्यम में सामिल किया है फ्रेंड्स ये जो exploration का काम है वो लगतार चलते रहता है क्योंकि कोईले का जो reserve है वो identify पूरे तरीके से भारत में नहीं हो पाया है फ्रेंड्स आपको बता दें कि सबसे ज्यादा मेहंगी जो exploration का काम होता है वो होता है मेहंगा काम, survey का काम जिसमें आपको survey के माध्यम से पता करना होता है यह जो company आपको international level की company देखने को मिलेगी इसमें जो है international level की company रहती है वो कोले या गेस या कोई भी प्रकार का मनेरल से उसको identify करती है जैसा कि आप News में देख सकते हैं इन्होंने बताया कि कोल इंडिया के security जो अनिल कुमार जेन है इन्होंने बताया कि कोल इंडिया ने न्यू एरिये को edition में जोड़ा है इसके माध्यम से इन्हें एकोनॉमिक द्रश्टी से फायदा होगा अभी सी एम पीडी आई एल कोल माइनिंग प्लान डिजाइन इंस्टिट्यूट है इन्होंने भी जो है अपना सर्वे का काम किया है जिसका हेड़कॉर्टर है वह आपको राची में देखने को मिलेगा जैस सेखर सरन उन्होंने बताया कि कोल इंडिया ने जो है अभी सेस्मिक सर्वे के माध्यम से यह जो नई टेक्नलोजी है मतलब कि वहां पर किस प्रकार की टेक्नलोजी यूज की जाएगी उस कोईले को निकालने में उसका काम बहुत ही तेजी से किया है जिसमें आपको जो है क को कोले का एक प्रकार होता है वह आपको देखने को मिलेगा इसमें जो है कोल और एक्सप्लूरेशन का काम किया है जिसमें बहुत ही तेजी से हमको पताचल पा है कि कम से कम ने बताए कि सेस्मिक सरवे एक्सपूरिवरेशन आपको झो एटैफ्सकर Saizk मैं इंडिया का Hay जि के माध्यम से जो है हमको अभी तक इतना रिजर्व मिल बाया है जिसमें 6.6 billion ton हमने कोईले का रिजर्व है उसको अपने रिजर्व में सामिल किया है इसके अलावा इन्होंने कोल इंडिया लिमिटेड और कोल मिनिस्ट्री से बात की और उन्होंने बताए कि कोल मिनिस्ट्री के साथ बात करने के बाद जो है यह अपना इंप्लिमेंटेशन का काम करेंगे जिसके माद्य हमसे एक रोड में तयार किया जा सके कि और कितना कोल है उसको आइडेंटिफाई करना है हमें इन्होंने इसके अलावा बताए कि जो 6.6 कोली के रिजर्व को निकालेंगे और 145 गीगावर्ट बिजली बनाएंगे इन्होंने बताए कि कोल इंडिया ने जो है लगभग 31 कोल माइनिंग के जो प्रोजेक्ट है जिसके माद्य हम से 128 मिलियन टन कोली का रिजर्व इससे निकल सकता है फ्रेंड्स आपको बता दें कि एक्सप्लोरेशन का काम बहुत ही महंगा काम होता है आपको कुछ दिनों पहले पता होगा कि पाकिस्तान में पता चला था कि वहाँ पर जो है वह अपना गेस निकलने वाला है या नेचुरल गेस वहाँ पर पाई गई है बट वह जो है एक्सप्लोरेशन के काम वह अपना क काम पूरा होता है बिलियन डॉलर्ण खर्च करने के बाद आपको पता चलता है कि आपके राज में या आपके कंट्री में किस प्रकार का जो मिनरल से वह पाया गया है और इसके लावा इन्होंने बताया है कि लगबग एक्सप्लोरेटर डिलिंग जो आपका डिलिंग हुआ ह 114 कोल ब्लॉक जो है इनका पता चला है जो जमीन है लगबग 260 स्क्वेर किलो मिटर में 114 कोल ब्लॉक का पता चला है एक्सप्लोरेशन के माध्यम से और CMPDIL के जो चेयर्मेन है और सीनियर एक्सक्यूटिव उन्होंने बताया है कि लगबग 13,75,000 मीटर अपना इन्होंने डिलिंग का काम किया इसमें से लगबग 5,00,000 मीटर जो है इन्होंने डिपारिटमेंट मतलब खोदी किया बाकी का जो काम है वो आउट्शोर्स के आप देख सकते हैं कि इन्होंने बताया कि लगबग 5,000,000,000 टन कोले का जो रिजर्व है वह एक्जस्टिंग प्रूबन डिजर्व है जो लास्ट यह जो है हमको पता चला है आप देख सकते हैं कि कि इतना डिलिंग का काम हुआ 13,75,000 मीटर लगबग डिलिंग का काम किया जिसके माद्यम से 5,000,000,000 जो है इन्होंने खुद किया 5,000,000,000 मीटर तक का फ्रेंट्स एक्सप्लोरेशन का काम जो है वह आपको बड़ी बड़ी इंटरनेशनल लेवल की जो कंपनी है वो करती है इसके अलावा जो इंडिया में करती है वो GSI है एक Geological Survey of India और इसके कमें're सन का काम करता है इसके माद्यमं से बताय कि लाश्च एर जो है इन्होंने टेराल देराल तक का जो है डेलिंग का काम अपना पूरा किया जिसके माध्यम से जो इनका टारिएट था लगवग 13,666,000 मीटर तक का था जिसमें इन्होंने कुछ डिपार्टमेंट के माध्यम से किया और कुछ आउट्सोर्स के माध्यम से यह ने किया है लास्ट यह जो है कमपनी ने टू एडेट जो मतलब की equipment से वो किस प्रकार के लगेंगे और software जो है आपको friends देखने को मिलेगा कि computer में कुछ software होते हैं जिसके माध्यम से जो है आपका drilling का पूरा पता लगा जा सकता है कि जमीन में कितनी नीचे पे जो है वो कौन सा रिजर्व सामिल है कोईला पत्थर पीतल तांबा सोना चांदी यह जो है आपको software के माध्यम से भी मिलेगा यह जो software है वो आपको computer में देखने को मिलेगा computer के software जो है आपका drilling के साथ ही काम करते हैं कि उसमें किस प्रकार का महां पर कोईला रिजर्व है या किसी भी रिजर्व को देखने के लिए वो अपना पता लगा सकते हैं इन्होंने बताए कि Indian coal mines जो है लगभग 300 मिल्टर से लेके 600 मिल्टर तक में सामिल है जो आपका depth की बात कर रहे हम देप्थ जो है आपको 300 मिल्टर से 600 मिल्टर तक में आपको कॉल रिजर्व देखने को मिलेगा इंडिया में इसके अलावा इन्होंने बताए कि लास्ट येर जो है लगबग ट्रक माउंटेल सिस्टम के माध्यम से जो है जिसमें इन्होंने पता लगा है कि 148.8 billion ton कोईले का जो रिजर्व है वो आपका proven रिजर्व के माध्यम से पता चला यह जो कमपनी है CMPDIL, coal mining planning design institute इन्होंने last five years में इतना कोईले का पता लगा है 2012 से लेके 2018 तक के बीच में 148.8 billion ton कोईले का जो रिजर्व है वो इनको मिला है जिसमें जो है इन्होंने decide किया है कि किस प्रकार की जो company है मतलब जो machine है वो adopt करेगी company और किस माध्यम से जो है आपका वो कोईला ही निकालना है friends आपको बता दें कि कुछ कोईला जो है वो आपको machine ना मिलने के कारण भी नहीं निकल पाता है क्योंकि वो सीम थिकनेस काम होती है तो friends अज के वीडियो में बस इतना ही चैनल पसंद आए तो वीडियो को सब्सक्राइब करें थैंक्यों थैंक्स पर वर्चिंग